हाय दोस्तों, welcome to Study Site. इस वीडियो में हम Environmental Engineering के डेवलपमेंट ऑफ GroundWater चैप्टर में ट्यूबवेल के बारे में जानेंगे। ये डेवलपमेंट ऑफ GroundWater का well चैप्टर का सेकेंड पार्ट है। इससे पहले well चैप्टर का पार्ट वन अपलोड हो चुका है, आप उसे ऊपर कार्ड में और नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर उस वीडियो को देख सकते हो, उसका लिंक वहाँ पर मौजूद है। हमारा wells का सेकेंड ट्यूटोरियल्स Tube Wells शुरू करते हैं। फर्स्ट आते हैं Tube Wells के डेफिनेशन के ऊपर। Wells एंड Tube Wells का डेफिनेशन सेम ही है, सिर्फ फर्क इतना है कि wells में एक बड़ा गड्ढा किया जाता है, उसमें से जो Water स्टोर हुआ रहता है उसको निकाला जाता है। वैसे ही ट्यूबवेल में एक मैकेनिकल हैंडपंप के ज़रिए जो अंडरग्राउंड Water है उसे निकाला जाता है। ट्यूबवेल का Water का क्वालिटी बहुत अच्छा होता है wells के तुलना में। ट्यूबवेल का फर्स्ट पॉइंट है, ट्यूबवेल में एक लॉन्ग पाइप या लंबा जो पाइप है उसको ग्राउंड के बहुत अंदर तक जो एक या उससे ज़्यादा भी जो बियरिंग स्टाटा है, Water बियरिंग स्टाटा है, Water निकाला जाता है, उस मेथड को ट्यूबवेल कहते हैं। ट्यूबवेल का दूसरा पॉइंट है, Open Well के तुलना में ट्यूबवेल का जो रिंग का डायमीटर है वो कम है, जो 80 millimetre से 600 millimetre तक इसका रेंज है। अब आते हैं ट्यूबवेल्स के क्लासिफिकेशन के ऊपर। ट्यूबवेल को दो हिस्सों में डिवाइड किया है, पहला Shallow tube well और दूसरा है Deep tube well. अब हम Shallow एंड Deep tube well के बारे में जानेंगे। इसका फर्स्ट पॉइंट है, Shallow tube well का मैक्सिमम डेप्थ है 30 मीटर, मतलब जो ट्यूबवेल का लॉन्गेस्ट पाइप है वो मैक्सिमम 30 मीटर्स तक है और इसका जो मैक्सिमम यील्ड है, मतलब मैक्सिमम Water डिस्चार्ज करने की कैपेसिटी है 30 मीटर क्यूब पर आवर्स। इसका दूसरा पॉइंट है, इसके कंपैरिजन में Deep tube well का डेप्थ मैक्सिमम 600 मीटर तक है एंड मैक्सिमम यील्ड है 800 मीटर क्यूब पर आवर्स, मतलब मैक्सिमम Water डिस्चार्ज करने की कैपेसिटी है 800 मीटर क्यूब पर आवर्स। इसका थर्ड पॉइंट है, Shallow एंड Deep tube well को कंस्ट्रक्ट करने के लिए डिफरेंस मेथड का इस्तेमाल किया जाता है। ट्यूबवेल को और एक तरह से क्लासिफाइड किया जाता है, जो कि पहला Strainer type tube well, दूसरा Cavity type tube well and तीसरा Slotted type tube wells. So हमारे पहले टाइप का ट्यूबवेल है Strainer type tube well. Maximum जगह पर Strainer type tube well ही इस्तेमाल किया जाता है इसका दूसरा पॉइंट है, इस Strainer type tube well को असेंबल किया जाता है दो पाइप से, एक Strainer पाइप जिसको कहते हैं Strainer एंड दूसरा ऑर्डिनरी पाइप जिसको कहते हैं ब्लाइंड पाइप्स। दोनों को एक साथ ग्राउंड के अंदर प्लेस किया जाता है। हमारा तीसरा पॉइंट है, ग्राउंड के अंदर जो गड्ढा किया जाता है उसको कहते हैं बोर होल्स। इस बोर होल का डायमीटर है 50 टू 100 millimetre, जो पाइप के डायमीटर के ऊपर डिपेंड करता है। ऑब्वियसली जो बोरहोल का डायमीटर पाइप से डायमीटर से ज़्यादा होना चाहिए। इसका चौथा पॉइंट है, Strainer type tubewell में 150 mm डायमीटर का well बनाने के लिए कम से कम 200 से 250 mm डायमीटर का बोरहोल बनाना चाहिए। अब आते हैं टाइप ऑफ Strainer पे। बहुत सारे टाइप का Strainer Strainer tubewell में इस्तेमाल किया जाता है। उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट Strainer का नेम है Cook strainer, Tej strainer, Brownlee strainer, Ashford strainer, Liggett strainer, Phoenix strainer and आखिर में लेन एंड बोलर Strainer. हमारा next type cavity type tubewell के बारे में आते हैं। इस Cavity type tubewell का कुछ इस प्रकार का दिखता है जो आप राइट साइड में पिक्चर में देख पा रहे हो। इस प्रकार का tube well में ग्राउंड लेवल से बहुत नीचे तक होल किया जाता है, जो कि ऊपर का सैंड लेयर एंड नीचे का क्ले लेयर, उसके बाद कैविटी के जरिए Water ऊपर में आता है और उसी Water को Water सप्लाई में इस्तेमाल किया जाता है। इसका फर्स्ट पॉइंट है, इस tube well में जो पाइप है वो ग्राउंड के पूरे नीचे तक जो क्ले लेयर है वहाँ तक बॉटम आउट किया जाता है, वहाँ से Water निकाला जाता है। इसका दूसरा पॉइंट है, जो सैंड एंड क्ले लेयर का अंदर पोर्स है वहाँ से कोई Water अंदर नहीं आ सकता, जो कि Strainer type tubewell में होता है। इस tube well के टाइप में सिर्फ Water नीचे कैविटी के जरिए ही ऊपर आ सकता है। इसका थर्ड पॉइंट है, इसके इनिशियल स्टेज में जब Water निकाला जाता है उसमें ज़्यादातर सैंड आता है एवं वही सैंड नीचे एक कैविटी क्रिएट करता है। बाद में कोई सैंड ऊपर नहीं आता है, सिर्फ फ्रेश Water ही ऊपर आता है। Cavity type tubewell के बॉटम में जो सैंड का लेयर क्रिएट होता है उसे ही कैविटी कहते हैं। इस कैविटी क्रिएट होने के कारण ही फ्रेश Water ऊपर में आता है। और चौथा पॉइंट है, पहले ही बताया कैविटी का जो बॉटम पोर्शन है उसमें से ही Water पाइप में आता है। हमारा नेक्स्ट और आखिरी टाइप है Slotted type tubewell. इस tube well में फर्स्ट पॉइंट है, इस Slotted type tubewell में जो पाइप ग्राउंड में डाला जाता है वो उसमें कुछ गैप के अंतर्गत कुछ गैप छोड़कर स्लॉटेड पार्ट रहता है, जो पोर्स या छिद्रयुक्त पार्ट रहता है, उसमें से Water पाइप के अंदर आता है। इसका दूसरा पॉइंट है, ये स्लॉटेड पोर्शन पाइप जो ट्यूबवेल के अंदर डाला जाता है, उसमें उसका लेंथ है फाइव मीटर्स। ये बेसिकली कॉन्फाइंड aquifer पे बेस करके ही Water निकाला जाता है। इसका थर्ड पॉइंट है, इस स्लॉटेड का साइज यूजुअली रखा जाता है 25 millimetre into three millimetre and जो स्पेसिंग रखा जाता है वो 10 टू 12 millimetre का। स्लॉटेड टाइप ट्यूबवेल कुछ इस प्रकार का दिखता है जो आप राइट साइड में पिक्चर में देख सकते हो। बेसिकली ग्राउंड के अंदर जो aquifer पोर्शन है उसी जगह पर ये स्लॉटेड टाइप ट्यूबवेल या कह लीजिए स्लॉटेड पाइप्स डाला जाता है, जिससे Water पाइप के अंदर आता है और वही Water बाद में निकाला जाता है। सो, आज के लिए इतना ही। हमारे वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy and stay safe.